Quesn 6, इस question को हम balance method use नहीं करेंगे, क्योंकि यह जो equation solving method है, ऐसे ही solve करेंगे, तो इसका equation solving method से solve करने से एसा हो आएगा answer, तो पहले क्या करेंगे, 3 की साथ y को multiply करेंगे, 3y होगा, 3 की साथ 3 को multiply करेंगे तो 9 होगा, दोनों को 20 में positive sign है, तो plus होगा, plus 4 equal to 28 होगा, next हम क्या 3y को एधर राखेंगे, इन डोनों को add करेंगे, तो 13 होगा, 13 को stir अफ लाएंगे, तो 28 minus 13 होगा, तो इन डोनों को subtract करने से value आएगा 15, मतलब 2y equal to 15 होगा, तो y का value हम निकालेंगे, y equal to 15 by 3, so 3 से 15 को divide करेंगे तो 5, मतलब y का हमें value मिला, y equal to 5, y equal to 5, यह जो solution हमें मिला, यह जो value मिला, यह इस equation का solution है, या नहीं हम चेक करेंगे, चेक, तो सेक केशे होगा, पहले हम इसका left hand side लेंगे, क्यूंकि left hand side में ही variable है, तो right hand side में नहीं है, तो हम left hand side लेंगे, left hand side equal to 3y plus 3 bracket 4, तो 3y का value कितना मिला हमें, 5 plus 3 equal to plus 4, so 5 plus 3 equal to 8 होगा, 8 के साद माल्टिप्लाइ होगा, plus 4 होगा, 3 exact 24 होगा, 24 plus 4 equal to value आएगा, 28, so 28 right hand side में है, so left hand side जब हमने y का value पूट किया, तो हमें right hand side का value मिला, तो हम कह सकता है कि therefore left hand side equal to right hand side, question 10, y minus 2 by 2 equal to 3 है, तो इसको हम cross multiplication करेंगे, y minus 2 by 2 equal to 3, यह जो 3 है, 3 की नीचे 1 है, तो 1 की साथ इसको हम multiply करेंगे, y minus 2 into 1 ऐसे होगा, next 2 की साथ 3 को multiply करेंगे, तो 2, 3, 6 होगा, इसमें आएगा y minus 2, तो एसे ही हम इसको cross multiplication करेंगे, तो value आएगा, y minus 2 equal to 6 होगा, next y का value क्या मिलेगा, 6 इसको stir up लाएगे, तो plus 2 होगा, next y equal to value 1, हम चेक करेंगे y equal to 8, यह जो solution मिला है, यह इसका है या नहीं, तो चेक कैसे करेंगे, हम इसका left hand side लेंगे, left hand side equal to y minus 2 by 2, 2, तो y का value हमें मिला, 8 minus 2 by 2, so 8 minus 2 equal to 6 by 2, 2 से 6 को divide करेंगे, तो 3 मिलेगा, तो value आएगा 3, 3 यह right hand side में है, तो यह right hand side का value हमें मिल गया, therefore हम क्या लिख सेकते है, left hand side equal to right hand side, यह होगा इसका solution, question a, 3a minus 7 by 4 equal to minus 4, so इसको हम cross multiplication करेंगे, तो 4 की नीचे 1 है, 1 की साथ इसको multiply करेंगे, तो value आएगा 3a minus 7, और 4 की साथ 4 को multiply करेंगे, तो 16 आएगा, minus 16, next क्या करेंगे, 3a को इस्टरफ राखेंगे, इसको इस्टरफ ले जाएगे, तो minus 16 plus 7 होगा, next, 3a equal to minus 9 रहेगा, now a equal to क्या करेंगे, हम minus 9 by 3, 3 होगा, 3 से 9 को divide करेंगे, तो 3 मिलेगा, so a का value आएगा, minus 3, a equal to minus 3, यह जो solution मिला, इस equation का यह solution है, या नहीं इसको चेक करेंगे, अगर variable दोनों साथ में रहेगा, तो दोनों साथ को चेक करेंगे, अगर एक साथ में रहावे रहेगा, तो हम एक साथ को solve करेंगे, तो दूसरी साथ का value निकल के आना चाहिए, तो इसमें हम left hand side में a का value put कर सकते हैं, इसलिए हम left hand side लेंगे, तो 3a minus 7 by 4, तो 3a का value अभी है, इधर put करेंगे, तो minus 3 आएगा, minus 7 by 4, तो 339 minus 9 minus 7 by 4, तो minus 9 minus 7 equal to minus 16 by 4, तो 4 से इसको divide करेंगे, तो 4 टाइम होगा, मतलब minus 4 आएगा value, तो ये minus 4 value हमें right hand side का value मिल गया है, तो इसलिए हम क्या कहसे लेखता है, ये जो solution हमने निकाला, ये correct है, पतलब therefore left hand side equal to right hand side, ऐसे लेख सकते है, question 9, 3b plus 4 minus 7 equal to 4b plus 14, तो इसको हम क्या करेंगे, पहले 3 की साथ b को multiply करेंगे, तो 3b मिलेगा, b की साथ 4 को multiply करेंगे, तो 12 होगा, plus आएगा, minus 7, 4b plus 14, next क्या करेंगे, इसमें 3b है, तो इस 4b को इस तरफ लाएंगे, तो minus 4b होगा, plus 12 minus 7, इसमें रहेगा कितना, plus 5, plus 5 को इस तरफ लाएंगे, right hand side की तरफ, तो 14, ये जो 14 है, 14 की साथ minus 5 होगा, next किसमें रहेगा value, minus b, और इसमें रहेगा, plus 9, तो ये जो b का value है, b का value positive में होना चाहिए, इसलिए हम क्या करेंगे, दुनों तरफ minus 9 से multiply करेंगे, तो minus, minus b, and minus 9, so minus and minus became plus, so b equal to minus 9, ये बन गया है b का value, तो solution हमें मिला, b equal to minus 9, ये सही है या गलत, इसको हम चेक करेंगे, चेक, left-hand side, left-hand side equal to 3, b plus 4, minus 7, 3 b का value हमें मिला, minus 9, plus 4, minus 7, तो इसमें ये bracket आएगा, तो 3, minus 9, plus 4, तो value कितना रहेगा, minus 5 रहेगा, minus 9, plus 4 का value कितना रहेगा, तो 5 रहेगा, 5 minus 7, so 3, 5 रहेगा, minus 3, 5 रहेगा, minus 3, 5 रहेगा, 15, 15 minus 7, equal to total value होगा, minus 22, अभी हम right-hand side का value find करेंगे, तो right-hand side में क्या है, 4B plus 14 है, तो 4B का value कितना है, minus 9, plus 14, तो 9, 4 रहेगा, 36, minus 36, plus 14, इन दोनों को सब्स्ट्रेक करेंगे, minus 36, plus 14, तो कितना रहेगा, 22, पदलब greater damage, negative, तो इसमें निगिरिव आएगा, तो value आएगा, minus 22, इधर हमने देखा कि left-hand side का value है, और right-hand side का जो value है, दोनों सेम हैं, तो therefore हम लिख सकते हैं कि left-hand side equal to right-hand side, question 10, 4x plus 2 equal to minus 5x plus 2, तो इसको हम क्या करेंगे, इसके साद multiply करेंगे, तो 4x होगा, plus 8 आएगा, next, इन दोनों को multiply करेंगे, 2 minus 5x आएगा, इन दोनों को करेंगे, तो minus 10 आएगा, तो next होगा, 4x, इस 5x को इस थरफ लाएँगे, तो plus 5x होगा, तो minus 10, इसको इस थरफ लाएँगे, तो minus 8 होगा, तो 9x equal to minus 18 होगा, तो x equal to क्या आएगा value, minus 18 by 9, तो 9 से 18 को divide करेंगे, तो 2 होगा, तो x का value हमें मिलेगा, minus 2, यह हम चेक करेंगे, चेक, left hand side equal to 4x plus 2, तो 4x का value होगा, minus 2 plus 2, अभी क्या होगा, minus 2 plus 2 equal to कितना होगा, 4 into 0 होगा, तो finally value क्या हमें लेगा, 0 मिलेगा, in the same way हम right hand side का value find करेंगे, right hand side equal to minus 5x plus 2, so minus 5x का value है, minus 2 plus 2, so minus 2 plus 2 equal to कितना होगा, 0 होगा, into minus 5 into 0, so इन दोनों को जो multiply करेंगे, तो 0 आएगा, हमने इधर देखा कि left hand side और right hand side दोनों में 0 है, तो इससलिए हम क्या कह सकते हैं, therefore left hand side equal to right hand side, so x equal to जो हमें minus 2 मिला, यह एक correct solution है, यह equation का, question 11, 4x by 2 equal to minus 3, 2 minus x, इस equation को हम ऐसे solve करेंगे, पहले हम क्या करेंगे, यह जो 2 है, 2 की साथ इस 4 को divide करेंगे, तो 2 होगा, तो twice x equal to कितना value आएगा, minus 3, 2 minus x, ऐसा होगा, तो next क्या करेंगे, twice x equal to, इन दोनों को multiply करेंगे, तो minus 6 आएगा, और plus 3x होगा, तो value क्या आएगा, twice x, इसको इस्टे रख रहेंगे, तो minus 3x and minus 6, तो minus x equal to, कितना हैगा, minus 6, तो इन दोनों minus को हम cancel करेंगे, क्योंकि दोनों टरफ है, तो इसलिए हम eliminate कर सकते है, और यह जो variable है, variable का value कभी भी negative नहीं होना चाहिए, मतलब यह variable negative नहीं होना चाहिए, इसका value यह negative हो सकता है, मतलब x equal to minus 6 हो सकता है, लेकिन minus x equal to 6, एसे हम नहीं लिखेंगे, minus इन से multiply करके, यह जो x variable है, variable को हम always क्या करेंगे, positive में रखेंगे, 6 जो value हमें मिला, यह सही है या नहीं, इसको हम check करेंगे, left hand side equal to, left hand side में value दिया है 4x by 2, so next हम क्या करेंगे, 4 into x का value put करेंगे 6, so 2 से जब हम 4 को divide करेंगे, तो 2 times होगा, तो 2 into 6 equal to कितना है, 12 आएगा, अभी हम right hand side का value निकालेंगे, rs is equal to कितना होगा, minus 3, 2 minus x, so minus 3, यह जो 2 है, 2 को इधर रखेंगे, x का value कितना है, 6 है, तो bracket close, minus 3, 2 minus 6 equal to कितना होगा, minus 4 होगा, तो minus and minus begin plus 3 for the 12, अभी हमने देखा कि left hand side और right hand side दूनों में same value आ गया है, तो therefore हम क्या लिख सकते है, left hand side equal to right hand side, so यह जो x का value हमें मिला, x is equal to 6, यह answer सही है, question 12, minus 4 bracket 3 minus y by 2 equal to 3 bracket 3 plus y, इस equation को हम कैसे solve करेंगे, पहले इस 2 की साथ इसको divide करेंगे, तो 2 times होगा, तो value क्या रहेगा, 2 minus 2, 3 minus y, यह आएगा value, इसके बार इसको हम लिखेंगे, 3, 3 plus y, यह सा होगा, next क्या करेंगे, इसके साथ इसको multiply करेंगे, तो 6 होगा, minus 6, इसके साथ इसको multiply करेंगे, तो कितना होगा, twice y होगा, minus and minus begin plus होगा, इक्वेल तो इनको इनकी साथ माल्टिप्लाई करेंगे तो 9 होगा, इनको इनकी साथ माल्टिप्लाई करेंगे तो 3y होगा, तुनों की बिच में पॉजिटिव साइन है, तो प्लास ही इधर लिखेंगे तो यह जो 2y है, 2y, 3y को इस्टर अपलाएंगे तो minus 3y होगा, इधर रहेगा plus 9, minus 6 को इस्टर अपलाएंगे तो plus 6 होगा, तो minus y equal to value आएगा 15, तो y को हम ऐसे negative में नहीं रहाख सकते, अगर y equal to minus 15 होथा तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन y को हम negative नहीं रहाख सकते, इसलिए हम दुनों तरफ एक minus 3 से multiply करेंगे, तो minus y equal to minus 15, ऐसे होगा, तो y equal to minus 15 आएगा, अभी हम चेक करेंगे, 4 को 2 से divide करेंगे, तो 2 रहेगा, तो minus 2, 3 minus y, अभी हम क्या करेंगे, y का वेलो पूट करेंगे, 2, 3, y का वेलो कितना है, minus 15 है, तो minus 15 को इधर एसे लिखेंगे, तो bracket ऐसा होगा, तो minus 2, minus and minus became plus, तो 3 plus 15 इक वेलो कितना होगा, 18 आएगा, तो 2 इंटो 18 इक वेलो माइनास 36, तो अभी राइट हैट का वेलो निकालेंगे, rs is equal to 3, 3 plus y, तो यह 3 हर रहेगा, इसमें 3 plus y का वेलो कितना है, minus 15 होगा, plus 3 minus 15 इक वेलो कितना होगा, minus 12 होगा, so 3 to 12 is equal to 36, plus and minus begin minus, अभी हमने रेखा कि left hand side और right hand side दोनों में वेलो सेम है, मतलब y equal to minus 15, यह जो solution हमने निकाला, इस equation का यह सही है, therefore left hand side equal to right hand side, यह हम कह सेकते है,